दोस्तों, वो कहते हैं ना कि इतिहास को कभी बदला नहीं जा सकता, और सेम यही चीज़ हो रहा है BTEUP board के साथ। अगर आपसे कहा जाए कि कल 10 बजे से आपके कॉलेज में आपका एग्ज़ाम है तो आप क्या करेंगे? आप तुरंत तैयार होकर के, नहा धो कर के अपने कॉलेज में पहुंच जाएंगे। लेकिन अगर आपको ये बताना चले कि आपका एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है तो आप तो कॉलेज पे पहुंच ही जाएंगे। तो ये जिम्मेदारी किसकी हुई? अगर exam date बताने की जिम्मेदारी BTEUP board की है तो एग्ज़ाम कैंसिल हो गया है ये आपको कौन बताएगा? BTEUP board एक ऐसी परीक्षा एजेंसी जिसका हमेशा से ये हाल रहा है और इसका इतिहास रहा है। आप पिछला इसका इतिहास भी देखेंगे तो 2 से 3 बार ये हमेशा की तरह विषम सेमेस्टर की परीक्षा दूसरी बार स्थगित कर दी गई है। हमेशा से इसका ये हाल रहा है। आप सभी की जो परीक्षा है वो ऑफिशियली यहाँ पे पेपर में दे दिया गया है। विषम सेमेस्टर की जो परीक्षा है वो स्थगित कर दी गई है। अच्छा, अब परीक्षा कब होगी? देखिए, परीक्षा स्थगित क्यों हुई है? परीक्षा स्थगित इसलिए हुई है क्योंकि जो रिवैल्यूएशन के बच्चे हैं जिनका कि किसी सब्जेक्ट में बैक लगा हुआ था और उनका रिजल्ट जो है अभी तक नहीं जारी हुआ है। तो बताइए, जब रिजल्ट ही नहीं जारी होगा तो उस बच्चे को पता कैसे चलेगा कि हम पास हुए हैं या फिर फेल हुए हैं? और जब उसे फेल पास पता ही नहीं है तो वो बैक पेपर का फॉर्म कैसे भर सकता है? और वो फॉर्म भरता भी है और बीच में अगर रिजल्ट आ जाता है वो पास हो गया तो उसका तो पैसा डूब गया, क्योंकि BTEUP board है ये। तो इसी चीज़ को देखते हुए आपका एग्ज़ाम जो है वो दूसरी बार स्थगित कर दिया गया है। पहला डेट 17 दिसंबर और दूसरा डेट 27 दिसंबर, ये दो डेट एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया गया है। और तीसरी बार ये हो जाए इसकी कोई गारंटी मैं नहीं लूँगा, क्योंकि ये चौथी बार भी हो सकती है, क्योंकि BTEUP board का हमेशा से ये हाल रहा है। जनवरी के दूसरे सप्ताह में आपकी परीक्षा हो सकती है, होगी नहीं। माना जा रहा है कि परीक्षा जनवरी दूसरे सप्ताह में हो सकती है। करीब 2,80,000 छात्र ऐसे हैं जिन्हें विषम सेमेस्टर की परीक्षा देनी है। पूर्व में बोर्ड के सचिव अजित कुमार मिश्रा ने 17 दिसंबर से परीक्षा घोषित की थी और इन्होंने स्थगित भी कर दी। आपके पास अगर समय ना हो तो आप हमसे साल भर का समय ले लीजिए, आप हमसे 6 महीने का समय ले लीजिए, आप हमसे 2-3 महीनों का समय ले लीजिए, लेकिन रिजल्ट तो एक साथ ही आता है। आपने जहाँ कहीं भी देखा होगा आपका रिजल्ट लेट आता है, लेकिन रिजल्ट तो एक साथ ही आता है। लेकिन BTEUP board, इनकी कहानी कुछ अलग ही है। पुनर्मूल्यांकन का रिजल्ट आधा ही आया है। जो बच्चे रिवैल्यूएशन का रिजल्ट डाले हुए थे उनका रिजल्ट जारी तो हुआ है, लेकिन आधे बच्चों का रिजल्ट जारी हुआ है। अब ये कैसा पेच है? सम सेमेस्टर परीक्षा के बाद अंकों से असंतुष्ट छात्रों ने पुनर्मूल्यांकन और स्क्रूटनी के लिए आवेदन किया था। 2 महीने बाद स्क्रूटनी को परिणाम आ तो गया, लेकिन पुनर्मूल्यांकन का परिणाम पूरा जारी नहीं हो सका। अभी तक बड़ी संख्या में छात्र ऐसे बड़े हैं जिनका रिजल्ट देखे जाने पर कमिंग सून दिखा रहा है। आपने भी चेक किया होगा तो आपके रिजल्ट में भी कमिंग सून दिखाई दे रहा होगा।
सबसे बड़ी समस्या पुनर्मूल्यांकन छात्र वाले सामने ये है कि प्रावेश शिक्षा परिषद सचिव अजित कुमार मिश्रा ने कहा है कि परीक्षा को लेकर अभी कोई भी तिथि तय नहीं की गई है, जल्द ही नई तिथि घोषित की जाएगी। वो डेट कंफर्म होगी या फिर वो भी संभावित तिथि होगी, इसको लेकर के मैं कोई भी कुछ भी नहीं कहना चाहूँगा, क्योंकि BTEUP बोर्ड है और इसका एग्ज़ाम अगर कोई भी आपको बता रहा है यूट्यूब पे कि ये डेट है एग्ज़ाम का, तो आप लोग मान लेते हैं और जो बताता है वो भी एक तरह से कंफ्यूज ही है, क्योंकि BTEUP बोर्ड जो कि जो बोलता है वो कभी भी होता नहीं है और इसीलिए आप भी परेशान हैं और हम भी परेशान हैं। इस बोर्ड से आप कितने परेशान हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मैं फाइनली अगर बात कर लें कि आपका एग्ज़ाम जो है अब कब होगा, तो ये एग्ज़ाम जो है वो आपका जनवरी के दूसरे सप्ताह में हो सकता है। दूसरे सप्ताह हो सकता है कि 15 से 20 जनवरी के बीच में आपका जो ऑफिशियली शेड्यूल है एग्ज़ाम का वो जारी हो जाए। हालांकि ये डेट कंफर्म होगी या फिर ये भी संभावित डेट होगी और एक बार फिर से चेंज होगी, इस पर हम कुछ भी नहीं कह सकते। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन अपडेट के लिए अगर चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।